नमस्ते दोस्तों, आपका value educator चैनल में स्वागत है, जहां आप सीखते हो stock market में निवेश करके आप कैसे पैसे बना सकते हो। तो मेरा नाम है शशांक और ये वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि warren buffet जी ने जो लेटर लिखा था berkshire hathway का जो 2020 का लेटर है, इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे जो लर्निंग्स है, लगभग हम फोर लर्निंग्स यहाँ पर देखेंगे और मैं रिलेट करूँगा कि मेरे पोर्टफोलियो के जो stocks है और उसके रिलेटेड warren buffet जी ने उनका जो लेटर लिखा है इसमें क्या सिमिलरिटीज़ है या इंडियन कंटेक्स्ट में हम ये जो लर्निंग्स है वो कैसे यूज़ कर सकते हैं। मैं मेरे पोर्टफोलियो के जो stocks है उनके रिलेटेड भी आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली यहाँ पर उन्होंने क्या मेंशन किया है और हम कैसे रिलेट कर सकते हैं। तो ये आप फर्स्ट पेज पे देख सकते हो कि berkshire hathway के जो रिटर्न्स है इसके कंपैरिजन में एस एन पी 500 ये जो इंडेक्स है उसने कैसे रिटर्न्स दिए हैं और उन्होंने 1965 से लेके 2020 तक बताया है कि जो रिटर्न्स है वो कंपैरेटिवली कैसे रहे थे। तो जो यदि आप कंपाउंडेड रिटर्न्स देखोगे सेकेंड लास्ट रो पे, तो berkshire hathway के लास्ट 65 इयर्स के जो रिटर्न्स है वो 20% रिटर्न्स आए थे और इसके कंपैरिजन में जो S and P 500 index के रिटर्न्स है वो लगभग 10.2% के हैं। यदि आप उनको नॉर्मलाइज रिटर्न्स देखोगे ओवरऑल रिटर्न्स फ्रॉम 1964 टू 2020, तो berkshire hathway के जो रिटर्न्स है वो लगभग twenty eight lakhs ten thousand five hundred and twenty six percent है और इसके कंपैरिजन में एस एन पी 500 के जो रिटर्न्स है वो 23,454 है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना बड़ा डिफरेंस हो जाता है जब भी एक जो अमाउंट है वो कंपाउंड होता है बहुत लॉन्ग पीरियड के लिए। एक्चुअली यदि आप देखोगे तो सिंगल ईयर के लिए या जो कंपाउंडेड रिटर्न्स है उसमें जो डिफरेंस है वो सिर्फ 10% का है, क्योंकि एस एन पी 500 के जो रिटर्न्स है वो 10.2% है और उसके कंपैरिजन में जो berkshire hathway के रिटर्न्स है वो 20% है। तो मे भी आपको सिंगल ईयर के लिए 10% के जो रिटर्न्स का डिफरेंस है वो मे भी बहुत कम लगेगा, पर यदि आप 10% का जो डिफरेंस है जिसको आप ये केस में अल्फा कह सकते हो, तो ये जो अल्फा है वो warren buffet जी ने 65 इयर्स के लिए कंपाउंड किया है, जिसमें लगभग उनको 10% का अल्फा मिला है। यानी यदि आप 20% के रिटर्न 65 इयर्स के लिए कंपाउंड करते हो तो फाइनली जो कंपाउंडिंग का आउटकम आएगा वो बहुत ही बड़ा अमाउंट होगा। तो यहाँ पर ये लर्निंग है फर्स्ट की लॉन्जिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि आपके इनिशियल रिटर्न्स कितने हैं। यदि आप 15-20% के भी जो रिटर्न्स है वो बहुत लंबे समय के लिए कंपाउंड कर पाते हो तो फाइनली जो आपके वेल्थ क्रिएशन होगी वो बहुत ह्यूज होगी। तो जैसे कि आपको पता होगा कि कंपाउंडिंग के फॉर्मूले में तीन चीज़ें होती है। एक होता है कि आपका प्रिंसिपल कितना है, यानी इनिशियल प्रिंसिपल कितना है, क्या आप 1 लाख से शुरू करते हो, 10 लाख से शुरू करते हो, 50 से शुरू करते हो या 1 सीआर से शुरू करते हो, तो इसके ऊपर भी आपके फाइनल जो आउटकम आएगा वो डिपेंड करता है। इसके बाद में सेकंड चीज़ ये है कि आपके रिटर्न्स, एनुअली रिटर्न्स कितने हैं या कंपाउंडेड रिटर्न्स कितने हैं।
और थर्ड जो चीज़ होती है वो नंबर ऑफ ईयर्स होता है। तो मोस्ट ऑफ द जो एनालिस्ट है उनका जो फोकस होता है उनका रिटर्न्स पे होता है। मुझे लगता है रिटर्न से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि लॉन्जिविटी कितना है। आप एक जो रिटर्न है या मे बी वो 15 हो सकता है, 17 18% के रिटर्न्स, वो कितने समय के लिए कंपाउंड कर पाते हो। यदि आप 20% के रिटर्न्स में भी नेक्स्ट 20-30 ईयर्स के लिए कंपाउंड करते हो तो फाइनली जो आउटकम आएगा या जो वेल्थ क्रिएशन होगा वो बहुत ह्यूज होगा। पर ये जो प्रोसेस होगा 20% के रिटर्न्स 30 ईयर्स के लिए कंपाउंड करना, ये काफ़ी डिफिकल्ट है, क्योंकि ऐसे जो stocks है वो काफ़ी लिमिटेड stocks है कि जो उनकी जो अर्निंग्स है वो नेक्स्ट 20-30 ईयर्स के लिए 20% से कंपाउंड कर सकते हैं। तो इसीलिए हमें कंटिन्यूअसली लर्निंग इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन से जो नए सेक्टर्स आ रहे हैं, जो एग्जिस्टिंग सेक्टर्स है उसमें क्या चेंजेस आ रहे हैं, ये हमें कंटिन्यूसली ट्रैक करना है और उसके अकॉर्डिंगली अपना जो पोर्टफोलियो है वो आपको डिजाइन करना है। तो अभी हम एक एक जो लर्निंग है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये जो berkshire hathway का 2020 का annual letter है, तो फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट लर्निंग ये है कि पावर ऑफ buybacks. तो यहाँ पर उन्होंने एप्पल का स्टॉक का रिलेटेड एग्जांपल दिया है कि एप्पल ने लास्ट कुछ ईयर्स में कैसे उनके जो खुद के शेयर्स है उनको buyback किया, और इसके बाद में berkshire hathway ने भी आप देखोगे तो उनके जो शेयर्स है उनको buyback किया था। तो buyback का ये जो कंसेप्ट है ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, काफ़ी एक पावरफुल कंसेप्ट है और इसका रिलेशन हम इंडियन stock market में भी देखेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि मेरे पोर्टफोलियो में ऐसे कौन से शेयर्स है जो फिलहाल में buyback कर रहे हैं, और मैं आपको वेल्थ क्रिएशन का एक मंत्रा बताऊंगा, एक सिंपल फॉर्मूला है जो मैं फॉलो करता हूं। तो उसके पहले हम ये देख लेते हैं कि warren buffet जी ने यहाँ पर क्या लिखा है। तो यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि following criteria Charlie and I have long recommended, we made those purchases because we believed they would both enhance the intrinsic value per share for continuing shareholders and would leave Berkshire with more ample funds for any opportunities or problems it might encounter. In no way do we think that Berkshire shares should be purchased at simply at any price. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लर्निंग है कि जब भी कोई भी कंपनी buyback करती है तो ये ऐसा नहीं है कि वो कोई भी प्राइस पे buyback कर सकते हैं या उनको करना चाहिए। यानी जनरली जब भी प्राइस हायर रहती है तभी जो buyback है उसको अवॉइड करना चाहिए। जब भी जो प्राइस है उसके एक्चुअल इंट्रिंसिक वैल्यू से कम आ जाती है, यानी जैसे कि मार्च मंथ में आप देखोगे तो काफ़ी जो स्टॉक प्राइजेस है वो फॉल हो गए थे, तो एक्चुअली जो buyback होना है वो वो समय में होना चाहिए ताकि एक्चुअल में जो एग्जिस्टिंग shareholders है उनको काफ़ी बेनिफिट मिल जाता है। तो उसके बाद में उन्होंने लिखा है कि I emphasize that the point because American CEOs have an embarrassing record of devoting more company funds to repurchase when prices have risen than when they have tanked. तो इसका मतलब यही है कि जब भी प्राइजेस लो होते हैं वो समय में buyback करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका मैं आपको आगे जाके एग्जांपल भी देता हूँ कि आप देखोगे तो बहुत सारी कंपनीज buyback करती है। मोस्ट ऑफ द कंपनीज जो है वो आईटी सेक्टर में buyback करती है, क्योंकि उनको जो इंक्रीमेंटल फंड्स मिलते हैं उनका बेसिकली उनको ज़्यादा यूज़ नहीं होता है उनके बिजनेस को एक्सपांड करने में। जनरली यदि वो एक्विजिशंस नहीं कर रही है तो ये जो फंड वो जनरेट करते हैं इंटरनली तो उसका यूज़ क्या है, तो उससे वो खुद के जो शेयर्स है उनको खरीद लेते हैं। पर खुद के कंपनी के शेयर्स क्या प्राइस पे खरीदना है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आप देखोगे एक डेढ़ साल पहले, दो साल पहले, तो एच ई जी ने अपने जो शेयर्स है उनको buyback किया था और बहुत ही हाई रेट पे buyback किया था, लगभग फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे ये जो buyback था वो आप देखो तो हुआ था। तो ये दिखाता है कि जो कॉर्पोरेट गवर्नेंस है या जो management है उनका थिंकिंग shareholders के टोवर्ड्स नहीं है, स्मॉल shareholders या जो माइनॉरिटी shareholders है। तो आपको ऐसे जो stocks है जिसमें पर्पसफुली हाइयर रेट पे buyback हो रहा है तो आप देखोगे तो ये shareholders के लिए अच्छा नहीं है और आपको ऐसे जो शेयर्स है उनको अवॉइड करना चाहिए। तो इसके बाद में उन्होंने एग्जाम्पल देके बताया है कि उनका जो इनिशियल होल्डिंग था एप्पल में वो बेसिकली कैसा बढ़ गया, क्योंकि जब भी buyback होता है, सपोज पहले हंड्रेड शेयर्स टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर्स है कंपनी में, buyback में सपोज टेन शेयर्स कंपनी ने buyback कर लिया, यानी टेन परसेंट buyback कर लिया, तो जो बचे हुए शेयर्स हो गए सिर्फ वो नाइन्टी हो गए। तो इंक्रीमेंटल जो भी अर्निंग्स आएगा यानी अर्निंग पर शेयर वो बेसिकली बढ़ जाता है। इसीलिए buyback ये एक स्ट्रॉन्ग कंसेप्ट है। पर buyback में ये भी इंपॉर्टेंट है कि buyback कौन से प्राइस पे हो रहा है। Buyback हमेशा लो प्राइस पे होना चाहिए कंपेयर टू कंपनी का जो एक्चुअल में इंट्रिंसिक वैल्यू है। पर यदि कंपनी buyback इंट्रिंसिक वैल्यू से बहुत ही ज्यादा प्राइस पे करती है तो एक्चुअल में ये जो buyback है वो वेल्थ डिस्ट्रक्ट कर सकता है जो एग्जिस्टिंग shareholders है उनके लिए। तो buyback के रिलेटेड मेरा एक वेल्थ क्रिएशन मंत्रा है। तो पहले तो आपको देखना चाहिए कि यदि buyback हो रहा है तो क्या वैल्यूएशंस पे हो रहा है वो कंपेयर टू उनके जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो, यदि इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे हो रहा है तो बेस्ट है। इसके बाद में आपको ग्रोथ भी देखना है, यानी कंपनी ग्रो भी कर रही है और बाद में सपोज कुछ stock market में कुछ इशू आ जाता है या जैसे कि मार्च जैसा क्रैश आ जाता है तो क्या वो समय में वो buyback कर सकते हैं या नहीं। तो ग्रोथ इंपॉर्टेंट है, बाद में buyback इंपॉर्टेंट है और ग्रोथ के साथ में ही रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी आरओसी भी इंपॉर्टेंट है। यदि आप जनरली देखोगे तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आरओसी बहुत इंपॉर्टेंट है, आरओसी हाई होना इंपॉर्टेंट है, पर सिर्फ आरओसी ही ज़्यादा है और ग्रोथ नहीं है वो कंपनी में तो भी कोई यूज़ नहीं है। जैसे कि मैं आपको कुछ एग्जांपल देता हूँ, आप देखोगे तो हिंदुस्तान यूनिलीवर, तो उसका आरओसी बहुत ज़्यादा है, नाइन्टी हंड्रेड परसेंट आप देखो तो आरओसी ही है, पर कंपनी में उतनी ग्रोथ नहीं आ रही है, कंपनी में भी टेन ट्वेल्व परसेंट के आसपास ही ग्रो कर रही है। तो फाइनली जो वेल्थ क्रिएशन होगा वो ज़्यादा नहीं होगा, इसीलिए ग्रोथ प्लस आरओसी plus buyback at better prices and finally valuations क्या है वो कंपनी के जिसमें आप वो जो स्टॉक है उसको खरीद रहे हो। जैसे कि warren buffet जी ने एप्पल को खरीदा था तीन या चार साल पहले, तभी आप देखोगे तो ये जनरली चारों जो अलग अलग पैरामीटर्स है वो सेटिस्फाई हो रहे थे। वैल्यूएशंस भी यदि आप देखोगे तो एप्पल का स्टॉक वो समय में एक फेयर प्राइस पे ट्रेड कर रहा था, बाद में एप्पल ने कंटिन्यूसली एक बेटर प्राइस पे buyback किया, एप्पल का जो अर्निंग्स है वो ग्रो हो रहा है और at the same time return on capital employed भी एप्पल का काफ़ी अच्छा है। तो यदि आप चारों ये जो पैरामीटर्स है उनको ट्रैक करते हो और आपको कोई अच्छा स्टॉक ये जो पैरामीटर्स है वो फुलफिल करने वाला मिल जाता है तो मुझे लगता है कि नेक्स्ट थ्री या फोर इयर्स में काफ़ी अच्छा वेल्थ क्रिएशन हो सकता है। तो इसके रिलेटेड आप भी मुझे जरूर नीचे लिख के बताइए कि ये जो चारों पैरामीटर्स है वो कंप्लीट या फुलफिल करने वाला फिलहाल में कौन सा स्टॉक जो है वो आप ट्रैक कर रहे हो जो buyback कर रहा है या जिसने हिस्टोरिकली buyback किया है बेटर वैल्यूएशंस पे या इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे जो ग्रो कर रहा है उनकी अर्निंग जो है वो एटलीस्ट 15-20% से ग्रो कर रहा है, जिसका return on capital employed higher है यानी 20% से ज़्यादा है और जो स्टॉक है वो फिलहाल में अच्छे वैल्यूएशंस पे अवेलेबल है। तो यहाँ पर मैं मेरे एक पोर्टफोलियो का स्टॉक बताता हूँ जिसका नाम है कावेरी सीड्स। तो कावेरी सीड्स के रिलेटेड मैं एक सेपरेट वीडियो बनाया है जो आप देख सकते हो। तो कावेरी सीड्स ये बेसिकली आप देखो तो कंपनी लास्ट थ्री ईयर से buyback कर रही है और मेरे अकॉर्डिंगली उनका जो इंट्रिंसिक वैल्यू है उसके वो डेफिनेटली नीचे buyback कर रही है। यदि आप ग्रोथ देखोगे तो कावेरी सीड्स के जो अर्निंग्स है वो लगभग 30 टू 35% से ग्रो कर रहे हैं और यदि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी देखोगे तो वो लगभग 22 टू 25% के आसपास है। और करंटली जो वैल्यूएशंस है कावेरी सीड्स के वो डेफिनेटली काफ़ी आप देखोगे तो चीपर वैल्यूएशंस है। इसमें क्या-क्या ट्रिगर्स आने वाले हैं या क्या-क्या ट्रिगर्स फ्यूचर में आ सकते हैं जिससे स्टॉक प्राइस है उसका री रेटिंग हो सकता है, इसके रिलेटेड मैंने वो वीडियो में काफ़ी डिटेल में बताया है। तो इसके रिलेटेड मैं आपको शॉर्ट में ये वीडियो में बताता हूँ। तो फर्स्ट ट्रिगर ये है कि एक्चुअल में उनका जो रेवेन्यू मिक्स है वो चेंज हो रहा है। यदि आप केयरफुली देखोगे तो उनका मेजरली जो रेवेन्यू का कॉन्ट्रीब्यूशन था वो कॉटन के सीड्स थे और फिलहाल में कॉटन की जो डिमांड है वो एक्चुअल में इतनी बढ़ नहीं रही है या टोटल जो एरिया अंडर कल्टीवेशन है टोटल इंडिया में वो भी बढ़ नहीं रहा है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो कॉटन का जो टोटल रेवेन्यू में मिक्स है वो कम हो रहा है एज अ परसेंटेज और कॉटन को रिप्लेस किया जा रहा है पैडी यानी राइस ये जो सीड्स है उससे। तो राइस में यदि आप देखोगे तो जो डिमांड है उसको ग्रो करने के लिए काफ़ी यहाँ पर रूम है या काफ़ी आप देखोगे तो वो बहुत ही एक तेज़ी से ग्रो कर सकता है। लास्ट फोर टू फाइव ईयर्स में यदि आप कावेरी सीड्स का जो राइस सीड्स है या जिसको पैडी कहा जाता है उसका ग्रोथ रेट देखोगे तो वो लगभग 45 टू 50% से ग्रो कर रहा है। और कावेरी सीड्स यदि आप देखोगे तो वो सेकंड नंबर पर है जो राइस के सीड्स है या जो पैडी है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर जो ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है वो बहुत ह्यूज है आने वाले समय में, पर फिलहाल में मार्केट को मे बी ये जो अपॉर्चुनिटी है वो रिकॉग्नाइज नहीं हुआ है।
या उसको रिकॉग्नाइज होने के लिए कुछ समय लग सकता है। तो ऑलरेडी आपको ऐसी जो थीम्स है वो आपको स्टडी करने चाहिए और बाद में मार्केट को समझने के पहले आपको उसको अंदर पोजीशन जो है वो क्रिएट करना चाहिए। तो ऑलरेडी ये जो स्टॉक है मैं मेरे पोर्टफोलियो में होल्ड कर रहा हूँ और ये मेरा मिनिमम फाइव टू सिक्स ईयर्स का बेट है। जब ये जो एक्चुअल जो अपॉर्चुनिटी है वो मार्केट को दिख जाएगा तो उसके बाद में यहाँ पर री रेटिंग आ सकती है। तो हम उसके बाद में और कुछ जो लर्निंग्स है वो यहाँ पर अभी देखते हैं। तो उसके बाद में warren buffet जी ने सेकेंड एग्जाम्पल दिया है सीस कैंडी का। तो सीस कैंडी आप देखोगे तो एक कैंडी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसको warren buffet जी ने काफ़ी पहले जो है वो बाय किया था। और ये जो कंपनी है वो एक Cash cow है, यानी उसको ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत नहीं होती है, पर हर समय वो आप देखोगे तो कंटिन्यूसली उनका जो बिजनेस है वो कैपिटल प्रोड्यूस करता है या जो अर्निंग्स है वो ज़्यादा कैपिटल के बिना भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ जो है वो समझनी चाहिए कि बेसिकली दो टाइप के बिजनेस होते हैं। एक हो जाता है Cash cow और दूसरा जो बिजनेस है वो री इन्वेस्ट करता है उनके अर्निंग्स एट हाइयर रेट। तो सीस कैंडी मुझे लगता है कि एक Cash cow टाइप बिजनेस है जहां पर जो आर ओ सी है यानी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो बहुत ज़्यादा है, लगभग 200% के आसपास है। और उसके कंपैरिजन में उनके जो अर्निंग्स है वो आप देखोगे तो ज़्यादा री इन्वेस्ट नहीं कर पाते, क्योंकि ज़्यादा आप देखोगे तो ऐसे बिजनेसेस जो है उसमें इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती कि वो उनकी जो अर्निंग्स है वो हाइयर रेट पे री इन्वेस्ट कर सके। तो यदि आप देखोगे तो आईटीसी का स्टॉक फिलहाल में इतने कम वैल्यूएशंस पे क्यों ट्रेड कर रहा है, तो इसका फर्स्ट रीजन मुझे ये लगता है कि आईटीसी में फिलहाल में जो बिजनेस चल रहा है यानी जो उनका सिगरेट सेगमेंट का यानी जो टोबैको सेगमेंट है उससे उनको काफ़ी अच्छे अर्निंग्स आ रहे हैं। ये बेसिकली Cash cow है, पर जो सिगरेट सेगमेंट के जो उनके अर्निंग्स है यदि वो अच्छी तरीके से डिप्लॉय करते हैं कोई दूसरे सेगमेंट में, जैसे कि सपोज एफएमसीजी में, और एफएमसीजी से आगे जाके बहुत ज़्यादा अर्निंग्स आते हैं तो मे बी आईटीसी में यहाँ पे री रेटिंग आ सकता है। पर फिलहाल में मार्केट वेट कर रहा है कि जो एफएमसीजी का बिजनेस है वो कितना स्केल अप हो जाएगा। उनके जो फिलहाल में एफएमसीजी सेगमेंट में जो मार्जिन है वो थोड़े कम है, तो सपोज ये जो मार्जिन है टू थ्री फोर परसेंट के, रिसेंटली वो थोड़े बढ़ के सिक्स टू सेवन परसेंट के हुए थे, तो ये सपोज फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट के होते हैं और फिर बाद में आईटीसी का जो रेवेन्यू मिक्स है या जो प्रॉफिटेबिलिटी मिक्स है वो चेंज होता है, तो आगे जाके यहाँ पर री रेटिंग आ सकता है। पर फिलहाल में मुझे नहीं लगता कि ये बहुत ही कम समय में होगा, इसको कुछ समय देना पड़ेगा। तो आईटीसी मैं मेरे पोर्टफोलियो में होल्ड नहीं कर रहा हूं। तो आईटीसी के रिलेटेड या आईटीसी के कंपैरिजन में हम दूसरा एक स्टॉक देखते हैं, सपोज दीपक नाइट्राइट। तो ये एक एग्जांपल लिया है, दीपक नाइट्राइट हो सकता है या नवीन फ्लोरिन हो सकता है या इसके अलावा एसआरएफ हो सकता है, जो भी केमिकल stocks है।
एक मैं एग्जांपल लेके आपको बताता हूं। तो ये जनरली जो केमिकल stocks है फिलहाल में यदि आप देखोगे तो वो इतने रैली क्यों किए हैं। फर्स्ट रीजन तो जैसे कि आपको पता होगा कि जो चाइना का डिपेंडेंसी है वो शिफ्ट हो रहा है इंडिया में, पर इसके अलावा भी आपको यहाँ पर एक मेंटल मॉडल जो है वो यूज करना है, जो है री इन्वेस्टमेंट्स एट हायर रेट। यानी ये जो सारी केमिकल कंपनीज है उनका यदि आप डिविडेंड देखोगे तो वो बहुत ही कम डिविडेंड देते हैं या जनरली वो buyback नहीं करते हैं। इसके अलावा एक्चुअल में वो क्या करते हैं, उनके जो प्रॉफिट्स आते थे या उनके जो फ्री कैश फ्लोज है उनको वो खुद के बिजनेस में ही डिप्लॉय करते हैं। तो खुद के बिजनेस में कैसे डिप्लॉय करते हैं, वो नए नए जो कैपेक्स है वो करते रहते हैं। यानी दीपक नाइट्राइट का यदि आप देखोगे तो वो भी काफ़ी एक बड़े कैपेक्स कर रहे हैं। उनका जो फेनोलिक्स का प्लांट है सबसे बड़ा प्लांट है वो आप देखोगे तो, तो यहाँ पर उन्होंने पहले फेनोलिक्स का प्लांट लगाया था, उनको उन्होंने एक अच्छी तरीके से ऑपरेट किया, उसके आगे जाके वो और कैपेक्स कर रहे हैं। कुछ आप देखोगे तो उन्होंने नया एक सब्सिडरी बनाया है जिसका नाम है दीपक क्लीन टेक, उसमें भी वो कुछ कैपेक्स करने वाले हैं। यदि आप नवीन फ्लोरिन का देखोगे तो नवीन फ्लोरिन ने भी एचपीबी ये जो सेगमेंट है उसमें उन्होंने कैपेक्स किया है। इसके अलावा स्पेशलिटी केमिकल्स ये जो सेगमेंट है उसमें वो कैपेक्स कर रहे हैं। और स्पेसिफिकली नवीन फ्लोरिन में यदि आप देखोगे तो उनका जो लीगेसी बिजनेस है उसमें वो ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं, पर जो नया बिजनेस है उनका क्रैम्स का और इसके अलावा जो स्पेशलिटी केमिकल्स का और एचपीपी का ये जो सेगमेंट है उसमें वो इंक्रीमेंटली कैपेक्स कर रहे हैं, क्योंकि उनको ये पता है कि यहाँ पर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है कंपेयर टू जो लेगेसी बिजनेस वो बहुत ज़्यादा है। और आने वाले जो प्रॉफिट्स हो गए जब ये कैपेक्स कंप्लीट हो जाएंगे तभी आपको ये जो एक्चुअल में प्रॉफिटेबिलिटी है वो दिखेगा, जो लगभग 2023-2024 फाइनेंशियल ईयर तक ये जो सारे कैपेक्स है वो कंप्लीट हो गए। तो यहाँ पर मार्केट बेसिकली उनको इतने हायर वैल्यूएशंस क्यों दे रहा है, क्योंकि ऐसी जो केमिकल कंपनीज है, फॉर एग्जांपल मैं सिर्फ बता रहा हूँ केमिकल और बाकी भी कंपनीज हो सकती है, उनके जो कैश फ्लोज है या उनकी जो अर्निंग्स है वो फिर से वो उनके ही बिजनेस में डिप्लॉय कर सकते हैं एट वेरी हायर रेट, और इसीलिए उनको फिलहाल में आप देखोगे तो अच्छे वैल्यूएशंस मिल रहे हैं। तो दीपक नाइट्रेट मैं मेरे पोर्टफोलियो में होल्ड कर रहा हूँ, नवीन फ्लोरिन भी मैं होल्ड कर रहा हूँ, आईटीसी में मेरे कोई भी पोजीशन नहीं है। इसके बाद में ये लेटर में हम थर्ड जो लर्निंग है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो थर्ड ये जो लर्निंग है वो Focused Management है, यानी मैनेजमेंट का उनके बिजनेस में कितना फोकस है। तो यहाँ पर यदि आप देखोगे तो उन्होंने एग्जाम्पल दिया है नेब्रास्का फर्नीचर मार्ट का, जिसमें देखोगे तो मिस्टर बी ये जो बेसिकली लेडी है वो ये जो बिजनेस है वो मैनेज करती थी। तो यहाँ पर मैनेजमेंट का कोई भी बिजनेस में फोकस होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फाइनली हम जो है वो माइनॉरिटी shareholders है, कल हम जाके जो बिजनेस है वो रन नहीं करने वाले हैं। इसीलिए हमें जो मैनेजमेंट चूज करना है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि सारी जो डिसीजंस होती है, यानी सपोज उनके पास आज 100 करोड़ का फ्री कैश अवेलेबल है या अर्निंग से आया है उनको, तो ये 100 करोड़ का जो कैश है उनको उसको आगे जाके कैसे डिप्लॉय करना है, क्या 100 करोड़ में से सारे 100 करोड़ का उनको डिविडेंड दे देना है, क्या उसका buyback करना है, या क्या उसके अलावा उनको आगे जाके कैपेक्स करना है। इसका मतलब कैपिटल अलोकेशन का मैनेजमेंट का क्या फ्रेमवर्क है या क्या उनका माइंडसेट है।
इसीलिए आईटीसी में आप देखोगे तो मुझे पर्सनली ये लगता है कि आईटीसी ने यदि shareholders के लिए वेल्थ क्रिएट करनी है उनको, तो मेरे पर्सनल अंडरस्टैंडिंग ये है कि पहले तो जो डिविडेंड है वो डिविडेंड कम कर दो और बाद में ये जो डिविडेंड से जो भी कैश उनके पास बचेगा वो इंक्रीमेंटली वो जो एफएमसीजी बिजनेस है इसमें वो काफ़ी अच्छी तरीके से उसको अलोकेट कर सकते हैं, क्योंकि एफएमसीजी ऐसा बिजनेस है जिसमें यदि आप देखो तो अपॉर्चुनिटी बहुत है, क्योंकि इंडिया में इतनी सारी पॉपुलेशन है और डेफिनेटली यहाँ पर जो उनके मार्जिन है वो काफ़ी बेटर हो सकते हैं और जो ग्रोथ हो सकता है आगे जाके आईटीसी में वो काफ़ी एक अच्छा हो सकता है। इसके अलावा उनका जो होटल बिजनेस है वो जनरली आप देखोगे तो उसमें जो मार्जिन है वो काफ़ी कम है, कोविड के समय में वो लॉस मेकिंग बिजनेस था। तो यहाँ पर ऐसे जो, जो बिजनेसेस है जिसमें ज़्यादा अर्निंग्स नहीं आते वो उनको बेसिकली सेल ऑफ करना चाहिए उनके टोटल पोर्टफोलियो में से, और सिर्फ फोकस करना चाहिए कि कौन से बिजनेसेस में आगे जाके ग्रोथ आ सकता है या आगे जाके रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत ज़्यादा है प्लस ग्रोथ अच्छा है। तो ये जो डिसीजन है वो हायर management जो है वही ले सकती है। इसीलिए फोकस management होना यानी management का उनके बिजनेस में फोकस होना, इसके अलावा कैपिटल एलोकेशन कैसे करते हैं वो, ये भी काफ़ी डिपेंड करता है कि आगे जाके बिजनेस का जो जर्नी है वो कैसे हो सकता है। तो ये भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट लर्निंग था ये बेसिकली जो लेटर है उससे। इसके बाद में अभी हम फोर्थ जो लर्निंग है उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि कौन से जो बिजनेसेस है वो जनरली warren buffet जी को पसंद है और ऐसे कुछ बिजनेसेस मैं मेरे पोर्टफोलियो में होल्ड कर रहा हूं। तो यहां पर उन्होंने लिखा है the best results occurs at company that require minimal assets to conduct the high margin businesses. यानी बिजनेस जो है वो Asset Light होना चाहिए और एट द सेम टाइम उसके जो मार्जिन है वो ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि हाई मार्जिन के जगह यहाँ पर आप दो चीज़ें यूज़ कर सकते हो। एक तो हाई मार्जिन हो सकता है बिजनेस या दूसरा बिजनेस लो मार्जिन हो सकता है पर असेट टर्न्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं, यानी एक्चुअल में return on capital employed ROC जो है वो हाई होना चाहिए। तो इसमें आप, आपको यदि आप देखोगे तो अमेजॉन का बेसिकली एक मैं आपको एग्जांपल देता हूं। तो वो जो बिजनेस है वो बेसिकली लो मार्जिन बिजनेस है, पर वहां पे उनके जो असेट टर्न्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, इसीलिए आरओसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसीलिए आपको ये देखना है कि कोई भी बिजनेस में लो मार्जिन होगा तो असेट टर्न्स ज़्यादा होना चाहिए, हाई मार्जिन होगा तो मे बी असेट टर्न्स कम हो गए तो भी ठीक है। फाइनली आरओसी जो है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड या return on incremental capital employed, जिसके बारे में भ-, भरत शाह जो है वो बात करते हैं, तो यदि आप देखोगे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो भी इंक्रीमेंटल अर्निंग्स है वो, वो बाद में आगे जाके कहाँ पर डिप्लॉय कर रहे हैं और बिजनेस को कितना जो इंक्रीमेंटल कैपिटल है उसकी ज़रूरत है।
तो यहाँ पर ऐसे कुछ जो बिजनेस है, जैसे कि आप इंडियन कॉन्टेक्स्ट में देखोगे, जैसे कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, इसके रिलेटेड मैंने काफ़ी डिटेल वीडियो बनाया था, लगभग वन आवर का वो वीडियो है, आप देख सकते हो मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज का जो स्टॉक है वो मैं काफ़ी समय से होल्ड कर रहा हूँ, लगभग 150 160 रुपीज़ के आसपास मैंने यहाँ पर बाइंग किया था। फिलहाल में यदि आप ये स्टॉक देखोगे तो ये 300 330 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज में भी यदि आप देखोगे तो इंक्रीमेंटल बहुत ज़्यादा कैपेक्स की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक basically software kind of company है, ये एक एनर्जी का प्लेटफॉर्म है, उनको बहुत ज़्यादा कैपिटल उनके खुद के बिजनेस में डिप्लॉय करने की ज़रूरत नहीं है और ये कंटिन्यूसली आगे जाके ग्रो कर सकते हैं क्योंकि अपॉर्चुनिटी साइज बहुत बड़ा है। वो आप वीडियो देख सकते हो। फिलहाल में शॉर्ट टर्म का जो ट्रेडिंग होता है इलेक्ट्रिसिटी का वो सिर्फ 5% है एक्सचेंजेस पे, और उसके बाद में जो 80-85% का जो बाकी जो वॉल्यूम्स है वो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट से है। तो जैसे कि आप बाहर के कंट्रीज़ में देखोगे, जैसे कि जर्मनी हो गया या जो यूरोपियन कंट्रीज़ है, इसमें ये लगभग जो परसेंटेज है as a short term market का वो लगभग 40%, 60%, 70% भी है। तो अपॉर्चुनिटी साइज जो है वो काफ़ी बड़ा है। इसके अलावा जो इंडियन गैस एक्सचेंज, ये उनका एक अलग सब्सिडरी उन्होंने लॉन्च किया है, जिसमें आप देखोगे तो अदानी टोटल गैस ने शेयर लिया है, इसके अलावा टॉरेंट जो पावर है उसने भी शेयर लिया है, इसके बाद में जो गेल है या ONGC है और रिसेंटली NSE ने भी स्टेक लिया था। तो अपॉर्चुनिटी साइज आप देखो तो काफ़ी बड़ा है और स्ट्रैटेजिक जो पार्टनर्स है वो फिलहाल में IGX में ज्वाइन हुए हैं। इसके अलावा CDSL ये एक डिपॉजिटरी है, यहाँ पर सिर्फ डिओपोली है, CDSL है और NSDL है। तो CDSL भी मेरे पोर्टफोलियो में मैं होल्ड करता हूँ, लगभग 210, 220 के आसपास मैंने बाय किया था जब ये मार्च में फॉल हुआ था। तो ये बिजनेस में भी यदि आप देखोगे तो इंक्रीमेंटल कैपिटल की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जैसे जैसे जो डीमैट्स है वो ओपन होते जाएंगे या नए नए जैसे IPOs आएंगे वैसे उनका जो बिजनेस है वो एक्सपांड हो सकता है। यदि आपको CDSL के रिलेटेड एक सेपरेट वीडियो चाहिए होगा, जैसे कि मैंने IEX के रिलेटेड एक सेपरेट डिटेल वीडियो बनाया था, तो CDSL के रिलेटेड मैं भी जरूर वीडियो बना सकता हूँ। जरूर आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बताइए, वो वीडियो में आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा कि फिलहाल में स्टॉक के वैल्यूएशंस क्या है या उनके कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस क्या है या कॉम्पिटिटिव मोड क्या है, यहाँ पर इंडस्ट्री स्ट्रक्चर कैसा है, क्या सिक्लिकलिटी आती है या नहीं है बिजनेस में। तो ये सारी चीज़ें जो है वो मैं आपको सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हो। इसके अलावा टाटा एलेक्सी का मैं भी और एक सेपरेट जो वीडियो है वो क्रिएट किया था, जो आप देख सकते हो। तो ये भी आप देखोगे तो एक बेसिकली प्लेटफॉर्म है। ये बिजनेस में भी यदि आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा जो कैपिटल है वो इन्वेस्ट करने की बहुत ज़रूरत नहीं होती है, पर उनके जो मार्जिन है वो काफ़ी बेटर है और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यदि आप देखोगे तो वो भी बहुत ज़्यादा है। फिलहाल में उनके बिजनेस में काफ़ी कैश भी है, इसीलिए जो ROC है वो आपको 35% के आसपास दिखेगा। यदि आप कैश सब्ट्रैक्ट करोगे तो उनका ROC बहुत ज़्यादा है, लगभग 90 टू 100% के आसपास है।
तो आपको ऐसे जो बिजनेसेस है, Asset Light Businesses, वो ढूंढने हैं और ये आपको एक अच्छे वैल्यूएशन पे खरीदने हैं। टाटा एलेक्सी का जो स्टॉक है वो फिलहाल में काफ़ी ऊपर चला गया है, पर यदि आपको अच्छे वैल्यूएशंस पे ऐसे Asset Light Businesses मिलते हैं जिसमें कुछ कॉम्पिटिटिव मोड्स है और उनको इंक्रीमेंटल बहुत ज़्यादा कैपिटल की जरूरत नहीं है, तो डेफिनेटली ये जो बिजनेसेस है मेरे अकॉर्डिंगली भी बहुत बेहतरीन बिजनेसेस है। तो यहाँ पर आगे जाके हम रीड करते हैं, the best results occur at companies that require minimal assets to conduct high margin businesses and offer goods और services that will expand their sales volume with only minor need for additional capital. We in fact own a few of these exceptional businesses, but they are relatively small and at best grow slowly. तो यहाँ पर यदि आप कंपेयर करोगे तो इंडिया में काफ़ी ऐसी अपॉर्चुनिटीज है जिसमें Asset Light Business है और प्लस वो बहुत ज़्यादा हाई रेट पे भी ग्रो कर सकते हैं। यानी आई ई एक्स का मुझे लगता है कि उनका जो प्रॉफिटेबिलिटी फिलहाल में है वो नेक्स्ट सेवन टू एट ईयर्स में यहाँ पर may be five to six time या सेवन टाइम्स भी हो सकता है, क्योंकि अपॉर्चुनिटी साइज बहुत ज़्यादा है। सिमिलरली सी डी एस एल आप देखोगे तो जो टोटल पार्टिसिपेशन है इंडियन स्टॉक मार्केट्स में कंपेयर टू इंडियन पॉपुलेशन वो may be four to five percent का है, तो वो भी आगे जाके बहुत बढ़ सकता है। टाटा एलेक्सी में भी वही आप देखोगे तो ट्रिगर्स है आगे जाके, जैसे कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है इसके रिलेटेड वो काम कर रहे हैं, या इसके अलावा भी आप देखोगे तो जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स है इसके रिलेटेड उनका कुछ एक सेपरेट डिवीजन है। तो अपॉर्चुनिटी साइज भी बहुत बड़ा है और हमें यहाँ पे आगे जाके बहुत ग्रोथ भी मिल सकती है। प्लस ऐसे जो बिजनेस है उसमें बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंटल कैपिटल की ज़रूरत नहीं है। तो ये काफ़ी हमने अलग-अलग लर्निंग्स ये वीडियो में देखे। टोटल हमने फोर लर्निंग्स देखे कि बिजनेस जो है वो buyback करना चाहिए एक बेटर वैल्यूएशंस पे, इसके बाद में management जो है वो फोकस management होनी चाहिए, इसके अलावा जो बिजनेसेस है वो Asset Light होने चाहिए। तो ये जो सारी लर्निंग्स के बारे में हमने डिस्कस किया अलग-अलग। तो यदि आपको लगता है कि और कुछ लर्निंग्स आपको ये जो लेटर है वो पढ़ने के बाद में समझ आती है तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। ये मेरे लिए भी एक नया जो है वो लर्निंग हो सकता है और बाकी जो व्यूअर्स है उनके लिए भी एक एडिशनल लर्निंग हो जाएगा। तो ये जो लेटर है उसका जो लिंक है मैं जरूर नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन किया है, तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। और इसके अलावा उनके जो पिछले लेटर्स है लगभग लास्ट सिक्सटी सिक्सटी फाइव ईयर्स के जो लेटर्स है वो काफ़ी बेहतरीन लेटर्स है, जिससे आप काफ़ी अच्छी तरीके से इन्वेस्ट कैसे करना है इसके बारे में सीख सकते हो। तो इसके अलावा यदि आपको और डिटेल में जानना है, एक सिंप्लीफाइड वर्जन में आपको यदि जानना है, तो मेरा एक यहाँ पर कोर्स भी है वैल्यू इन्वेस्टिंग का मास्टर कोर्स। उसमें यही जो लर्निंग्स है मैं काफ़ी सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में इंडियन जो stocks है उसको रिलेट करके मैंने आपको समझाया है। तो ये जो लर्निंग्स है इसके रिलेटेड मेरा जो कोर्स है आप ज्वाइन कर सकते हो, इसकी जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
इसके अलावा मेरा एक स्विंग ट्रेडिंग का एक प्राइस एक्शन बेस्ड कोर्स है, तो इसकी भी जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या आप मेरे वेबसाइट पे आके देख सकते हो। यदि आपको खुद का आपका एक पोर्टफोलियो क्रिएट करना है तो यहाँ पर एक मेरा एडवाइजरी सर्विसेज है, यहाँ पे लगभग हम टेन टू ट्वेल्व स्टॉक्स जो है मेरे पोर्टफोलियो में होल्ड करते हैं और लास्ट ईयर में हमें काफ़ी अच्छे रिटर्न्स मिले थे, लगभग फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव परसेंट के रिटर्न का लेटर था जिसके बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया। तो ज़रूर ये आपके फ्रेंड्स के साथ भी आप शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये लेटर से या ये जो डिस्कशन हमने किए उससे काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा।